एक बार फिर से आपका स्वागत है ojaank times में एक बिग अपडेट के साथ। संजौली मस्जिद विवाद, जिसने हाल ही में शिमला के शांतिपूर्ण माहौल को हिला दिया है, क्या यह विवाद कानूनी है या इसे राजनीतिक रंग दिया जा रहा है? यह है शिमला के पास संजौली क्षेत्र, जहां एक मस्जिद को लेकर विवाद शुरू हुआ है। प्रशासन ने यहां धारा 144 लागू की थी, फिर भी हजारों की संख्या में लोग मस्जिद की तरफ प्रोटेस्ट करने पहुंचे। दूसरी ओर प्रोटेस्टर्स का कहना है कि मस्जिद का निर्माण नियमों का उल्लंघन कर किया गया है। पुलिस के बीच झड़प भी हुई और भीड़ को नियंत्रित करने के लिए लाठीचार्ज और वाटर कैनन का इस्तेमाल करना पड़ा। कुछ पुलिसकर्मियों और प्रदर्शनकारियों को चोटें भी आई हैं। अब इस मामले में कोर्ट का फैसला महत्वपूर्ण होगा। सरकार ने भी संकेत दिया है कि अगर मस्जिद अवैध पाई जाती है तो उचित कार्रवाई की जाएगी। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री के मीडिया सलाहकार नरेश चौहान ने आरोप लगाया कि बीजेपी इसे हिंदू मुस्लिम मुद्दा बना रही है। वहीं विपक्ष का कहना है कि कांग्रेस सरकार ने कार्रवाई में देरी की है, जिससे यह स्थिति पैदा हुई। इसे लेकर भी काफी बहस हो रही है। कई लोग कह रहे हैं कि वक्फ बोर्ड मनमाने तरीके से संपत्तियों पर अधिकार जमाता है और इस बिल से इसमें सुधार हो सकता है। दोस्तों, यह था हमारा आज का वीडियो, जिसमें हमने संजौली मस्जिद विवाद और वक्फ बोर्ड के पीछे की कहानी को समझने की कोशिश की। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई हो, चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले और डेली अपडेट रहने के लिए रेड बेल आइकॉन को दबाएं। हम जल्द ही ऐसे ही और भी महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद और देखते रहिए हमारा चैनल ojaank times.